SSC GD के जितने भी अभ्यर्थी हैं उन्हें हमारा चैनल Kaushik G.S Academy में स्वागत है। इस क्लास में हम SSC GD कांस्टेबल के प्रीवियस ईयर के जीके के प्रश्न को सॉल्व करेंगे। इससे आपको काफ़ी बेनिफिट्स होगा। यह प्रश्न एक तीन दो हज़ार उन्नीस, एक तीन दो हज़ार उन्नीस के फर्स्ट शिफ्ट का प्रश्न है। आपको बता दूं कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं SSC GD को तो आपके लिए यह जानना होगा कि प्रीवियस ईयर में किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। साथ में कि आप जो तैयारी कर रहे हैं आपकी तैयारी में उससे क्या होगा, आपको पता चलेगा कि हमारा प्रश्न का लेवल क्या है, प्रश्न कहाँ से पूछे जाते हैं, उससे आपके तैयारी में काफ़ी हेल्प होगा। और साथ में आपकी तैयारी कहाँ तक पहुँची है, आप जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उससे रिलेटेड उसके लेवल में आप तैयारी कर रहे हैं या नहीं, ये सारी चीज़ें प्रीवियस ईयर के प्रश्न को देखने के बाद ही पता चलता है। तो हम अभी जी के जी एस के प्रीवियस प्रश्न को अब इस क्लास में हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए देखते हैं एक तीन दो हज़ार उन्नीस को जो फर्स्ट शिफ्ट में प्रथम पाली में जो SSC GD का एग्जाम हुआ था उसके जी के को प्रश्न को आप देख सकते हैं। यहाँ पे बता दूं कि पहले 25-25 प्रश्न पूछे जाते थे हर सब्जेक्ट से, अब 20-20 कर दिया गया। पहले 100 क्वेश्चन होता था, अब 20 कर दिया गया है। यानी पहले 25 हर एक का प्रश्न होता था, अब 20 कर दिया गया। पहले 100 होता था, अब 80 कर दिया गया है। पहला प्रश्न है आपका, भौतिकी के न्यूटन, भौतिकी के न्यूटन की तृतीय गति नियम का उदाहरण है। यानी यह प्रश्न था कि न्यूटन की तृतीय गति का नियम का उदाहरण क्या था, और ऑप्शन था उसमें से आंसर क्या हो जाएगा, घोड़ा द्वारा खींचा गया गाड़ी। यानी न्यूटन का जो थर्ड लॉ है वह उससे क्या आंसर हो जाएगा, घोड़ा द्वारा खींचा गया गाड़ी हो जाएगा न्यूटन के थर्ड लॉ से संबंधित। आपको बता दूं कि न्यूटन के first law, second law, third law से हमेशा प्रश्न आते रहते हैं। आपको इससे पता चलेगा कि लेवल क्या है प्रश्न का। साथ में हम इसके डिस्कशन को भी देखेंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दिया गया न्यूटन ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपिया में गति का तीन नियम बताए हैं। गति का तृतीय नियम बताता है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर लेकिन विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। घोड़ा गाड़ी दर्पण बल घर्षण बल के विरुद्ध बल लगाती है। इस प्रकार गति मिलती है। क्या मिलती है? गति मिलती है। बता दो कि न्यूटन का तृतीय नियम गति नियम का उदाहरण है। रॉकेट के उड़ानों में नाव से किनारे पर कूदने पर नाव पीछे की ओर हट जाता है, यह भी न्यूटन की गति का तीसरा नियम है। बंदूक से जो गोली चलने पर चलाने वाले को पीछे की ओर धक्का देता है, यह भी न्यूटन का तीसरा नियम है। ओम का सिद्धांत प्रतिरोध से है और आपको बता दूं कि अवोगाद्रो का संख्या जो है वह six point zero two two into ten to the power twenty three है। आपको बता दूं कि प्रीवियस ईयर के प्रश्न करने से साथ में इसका जो डिस्कशन दिया गया है उसे भी करने से आपका उसके बारे में पूर्णतः जानकारी प्राप्त होता है। तो अब अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला जो आपका 27 नंबर प्रश्न है, आप ध्यान से देखेंगे, कह रहा है कि मछली में मौजूद राइबोफ्लेविन को विटामिन बी टू के रूप में भी जाना जाता है। यानी प्रश्न था, क्या प्रश्न था? मछली में मौजूद राइबोफ्लेविन को किस विटामिन के रूप में जाना जाता है? तो आपको बता दूं कि मछली में मौजूद राइबोफ्लेविन को विटामिन टू, विटामिन टू के रूप में जाना जाता है। यह प्रश्न था। साथ में इसका डिस्कशन है, विटामिन टू की कमी से त्वचा का फटना, आंखें लाल होना आदि रोग होता है। विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन है, साइनोकोबालामिन है। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से एनीमिया रोग, पांडु रोग होता है। ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व में क्या पाया जाता है? कोबाल्ट पाया जाता है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। क्या होता है? स्कर्वी रोग। विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है। विटामिन के की कमी से क्या होता है? रक्त का थक्का नहीं जमता है। और विटामिन के का रासायनिक नाम फिलोक्विनोन है। क्या है? फिलोक्विनोन। तो आपके लिए डिस्कशन काफ़ी हेल्पफुल होगा। ये सारी चीज़ें आप ध्यान से देखिए। अगला प्रश्न 28 नंबर प्रश्न है आपका, महान खिलाड़ी विजय अमृतराज लॉन टेनिस खेल से संबंधित थे। यानी प्रश्न पूछा गया था कि महान खिलाड़ी विजय अमृतलाल किस खेल से संबंधित थे? तो किस खेल से संबंधित थे? लॉन टेनिस खेल से संबंधित थे। विजय अमृतलाल 1970 के दशक में लॉन टेनिस में अपना धाक जमाया। कब? 1970 के दशक में लॉन टेनिस में अपना धाक जमाया। अब अगला 29 नंबर प्रश्न को देखते हैं। विजय कुमार के बारे में थोड़ा और कुछ बताया गया है। खेल में उत्कृष्ट योगदान अर्जुन पुरस्कार विजय अमृतराज को दिया गया। ठीक है, अगला 29 नंबर प्रश्न था, राजकोषीय नीति जॉन मेनार्ड कीन्स द्वारा दिए गए आर्थिक सिद्धांत पर आधारित है। यानी प्रश्न था कि जॉन मेनार्ड कीन्स द्वारा दिए गए जो राजकोषीय नीति है वो किससे आधारित था, किस पर आधारित था? तो वो था आर्थिक सिद्धांत पर आधारित था। बता दें कि जॉन मेनार्ड कीन्स मार्शल का शिष्य था। कीन्स ने राजकोषीय नीति को विवेकाधीन और गैर विवेकाधीन होने का उल्लेख किया है।
विवेकाधीन राजकोषीय नीति राज्य के बजट के राजस्व और व्यय में बदलाव जो प्रतिकूल आर्थिक परिस्थितियों के परिणामों को दूर करने के लिए सरकार के निर्णय द्वारा किया जाता है। कहता है कीन्स ने रोजगार, व्यय, मुद्रा का सामान्य सिद्धांत दिया है। कीन्स ने क्या दिया है? रोजगार, व्यय तथा मुद्रा का सामान्य सिद्धांत किसने दिया? मिन्स ने दिया। और यहाँ पे एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। एडम स्मिथ को क्या कहा जाता है? अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। अब हम तीस नंबर प्रश्न देखते हैं। तीस नंबर प्रश्न आप देख लीजिए यहाँ पे। तीस नंबर प्रश्न आपके तीस नंबर प्रश्न में है, दुनिया के डुंगरी ला पर्वत दर्रे पर दुनिया की सबसे ऊंची मोटर वाहन योग्य सड़क है। डुंगरीला पर्वत दर्रे पर दुनिया की सबसे ऊंची मोटर वाहन योग्य सड़क है। यानी प्रश्न था कि दुनिया के सबसे जो ऊंची मोटर वाहन योग्य सड़क है वह किस दर्रा में है? तो डुंगली डुंगरी ला पर्वत दर्रा में स्थित है। ठीक है, इसके डिस्कशन में है माना पास डुंगरीला झारखंड में तिब्बत और भारत के बीच की सीमा पर स्थित है। इस मोटर बाइक सड़क की ऊंचाई अठारह हजार एक सौ बिरानवे मीटर है। सिपकिला दर्रा सिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश के जास्कर श्रेणी में स्थित है। कहाँ स्थित है? जास्कर श्रेणी में। सिपकिला शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। नाथुला दर्रा नाथुला दर्रा दार्जिलिंग तथा चुम्बो घाटी से होकर तिब्बत जाने के मार्ग में है। नाथुला दर्रा सिक्किम राज्य के डोंगोक्या श्रेणी में स्थित है। तो ये सारा दर्रा आप याद रखिएगा। नाथुला दर्रा दार्जिलिंग चुम्बी घाटी से होकर तिब्बत जाने के मार्ग में, सिपकिला शिमला में है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश। नाथुला दर्रा सिक्किम में है। बीआरओ द्वारा लद्दाख क्षेत्र में बनाया गया अब विश्व का सबसे ऊंची मोटरयान रोड हो गया है। ऊंचाई है 19,300 फीट। कितना है? 19,300 फीट। उसके बाद है जलेपला दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है। जलेपला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो जलेपला दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है। इन सारी पॉइंट्स को आप याद रख लेंगे। अब अगला प्रश्न है इकतीस नंबर प्रश्न को देखते हैं। इकतीस नंबर प्रश्न आप देख रहे हैं, कहता है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब पारित किया गया? तो 2013 में। कब पारित किया गया? 2013 में। भारतीय संसद द्वारा पारित होने के उपरांत सरकार द्वारा 10 सितंबर 2013 को राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट अधिसूचित किया गया। इस कानून के तहत लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में 75% और शहर शहरी क्षेत्रों में 50% आबादी को रियायती दरों पर अनाज उपलब्ध करवाई गई। ठीक है, देश के लगभग पैंसठ परसेंट आबादी को इससे लाभ प्राप्त होता है। इसके अंतर्गत पात्र परिवारों को प्रति माह पाँच किलो चावल और गेहूं क्या किया जाता है, दिया जाता है, और मोटा अनाज क्रमशः तीन, दो और एक रुपये प्रति किलोग्राम प्राप्त होता है।
जो लगभग अभी हमारा आपको बता दूं कि इलेक्शन यहाँ पे कोरोना के काल तक चल रहा था। ठीक है, उसके बाद अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर, भारतीय उपमहाद्वीप में पाए जाने वाले अजरीरा छटा इंडिका नोम सदाबहार पेड़ का वनस्पति नाम है। यानी इन पेड़ों का क्या नाम था? पेड़ का वनस्पति नाम है। यानी कह रहा है कि भारतीय उपमहाद्वीप में पाए जाने वाले जो सदाबहार पेड़, उनका वनस्पति नाम क्या है? तो उनका नाम क्या है? अजारी अजादिरा छटा इंडिका। ठीक है, कहते हैं कि नीम का वनस्पति नाम अजाडी राचला इंडिका है, अजा अजाडी राचला इंडिका है। नीम पर्यावरण और औषधि की दृष्टि से बहुत ही क्या है, उपयोगी है। गुड़हल का वनस्पति नाम हिबिस्कुस रोजा साइनेंसिस है। करी पत्ता का मीठा नीम भी कहते हैं, करी पत्ता को मीठा नीम भी कहते हैं। करी का पेड़ का वनस्पति नाम मुरैया कोंगली है। देवदार का पेड़ का वनस्पति नाम सेड्रस डेओडाड़ा है। तो आप इन इन प्रश्नों को आप देख रहे हैं। अगला प्रश्न तैंतीस नंबर प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, थियम केरल राज्य का लोकप्रिय नृत्य है। याद रखिए, थियम किस राज्य का लोक लोकप्रिय नृत्य नृत्य है? तो केरल राज्य का। केरल राज्य का लोक नृत्य पदयानी, ओट्टम, कालीअट्टम, भद्राकाली थुलल, सर्वम ठुल्लू आदि है। अब हम चौंतीस नंबर प्रश्न, तैंतीस नंबर प्रश्न में और डिस्कशन दिया गया है। केरल राज्य का शास्त्रीय नृत्य कथकली है। याद रखिए, कथकली कहाँ का है? केरल राज्य का। ये आप नृत्य से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। थुलाल, मोहिनीअट्टम, ये सारा केरल का है। कर्नाटक का लोक नृत्य है लांबी, वरीगासे, करगा, कुनीता आदि। गुजरात का लोक नृत्य है गरबा, डांडिया, टिप्पणी आदि। मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य है मणिपुरी। सारे नृत्य से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, आप इसे ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न है, सातवीं शताब्दी के प्रारंभ के साथ थानेश्वर और कन्नौज के सिंहासन पर हर्षवर्धन विराजमान हुआ। हर्षवर्धन पुष्यभूति वंश के महानतम शासक था। हर्षवर्धन का शासनकाल 606 से छह ईस्वी तक था। हर्षवर्धन ने पुष्यभूति वंश की राजधानी थानेश्वर के स्थान पर कन्नौज को बनाया। हर्षवर्धन प्राचीन भारत में उत्तर भारत का अंतिम महान शासक था। कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के महानतम शासक थे। कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के कैसे शासक थे? महानतम शासक थे। अगला प्रश्न है, फरवरी 2019 को स्थिति के अनुसार विश्व बैंक मानव पूंजी सूचकांक में भारत का स्थान कितना था? तो एक सौ पंद्रहवां था। कितना था? एक सौ, ये करंट अफेयर है, ये अभी नया में चेंज हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के वायुमंडल की समताप मंडल में ओजोन परत पाई जाती है। यानी प्रश्न था कि वायुमंडल के किस परत में ओजोन परत पाई, किस मंडल में ओजोन परत पाई जाती है? तो समताप मंडल में। किस मंडल में? समताप मंडल में। ऑक्सीजन के तीन अणु मिलकर ओजोन के एक अणु बनता है। ओजोन परत वायुमंडल में लगभग 32 से 60 किलोमीटर की ऊंचाई पर मिलती है। कितने किलोमीटर? 32 से 60 किलोमीटर। उन्नीस सौ पचासी में ओजोन परत में आर्कटिक क्षेत्र में छेद सर्वप्रथम देखा गया। कब देखा गया? उन्नीस सौ पचासी में। ओजोन परत पर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को किया गया। इस, इस समझौता का उद्देश्य ओजोन परत को क्षति पहुंचाने वाले गैसों पर प्रतिबंध लगाना था। ओजोन परत को सर्वाधिक क्षति क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सीएफसी गैस से होता है। अगला प्रश्न सैंतीस नंबर प्रश्न है, प्राकृतिक प्रक्रिया के माध्यम से किसी वस्तु का उत्पादन भारतीय अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित है। यानी पहला कह रहा है, प्रश्न है कि प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित कौन सा उत्पादन है? तो कृषि उत्पादन। कौन सा उत्पादन है? तो बता दूं, यहाँ पे कह रहा है कि अर्थव्यवस्था के स्रोतों के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है। पहला है प्राथमिक क्षेत्र, उसके बाद द्वितीयक क्षेत्र, उसके बाद तृतीयक क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र में देख लीजिए कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन, वन और खान शामिल है। द्वितीयक क्षेत्र में इसके अंतर्गत विनिर्माण उद्योग यानी उद्योग शामिल है। तृतीयक क्षेत्र इसके अंदर सेवा क्षेत्र आता है। कौन सा क्षेत्र आता है? सेवा क्षेत्र। ये तीनों याद रखिए, ऐसे प्रश्न आते हैं। अल्प विकसित देशों में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान है जीडीपी सर्वाधिक होता है। विकसित देशों में तृतीयक क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक होता है। यानी जब देखिए हमारा देश भी सबसे पहले सारे लोग लगभग लगभग खेती करते थे, यानी खेती पशुपालन यही था। धीरे धीरे देश विकसित हुआ तो उसमें क्या हो गया, तृतीयक क्षेत्र यानी सेवा क्षेत्र का योगदान ज़्यादा हो गया। अगला अड़तीस नंबर प्रश्न है। अड़तीस नंबर प्रश्न देखते हैं। अड़तीस नंबर प्रश्न 2018 को प्राथमिक सदस्य के सदस्यता की दृष्टि से सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी भारतीय जनता पार्टी है। यानी पूछा था कि सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी कौन सी बन गई है, तो कौन है? भारतीय जनता पार्टी। बीजेपी की सदस्यता 18 करोड़ से अधिक है। बीजेपी की स्थापना 8 अप्रैल 1980 में किया गया था। कब किया गया था? 8 अप्रैल 1980 में।
बता दूं कि जनसंघ की स्थापना 21 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ था। भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। बीजेपी लगातार दूसरी बार पूर्ण बहुमत से सत्रहवीं लोकसभा में विजय प्राप्त किया है। समझ रहे हैं। उसके बाद है गोदावरी नदी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। गोदावरी नदी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। गोदावरी नदी नासिक जिले के त्र्यंबक गांव की एक पहाड़ी से निकलकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। गोदावरी नदी की लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। गोदावरी नदी भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है। गोदावरी को वृद्ध गंगा या दक्षिण का गंगा भी कहा जाता है। नर्मदा नदी अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है। अगला प्रश्न है, चालीस नंबर प्रश्न पे चलते हैं। 2022 में होने वाले शीतकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी कौन कर रहा है? तो बीजिंग। कौन किया था? तो बीजिंग में हुआ था। ये आपका करंट अफेयर है। इकतालीस नंबर प्रश्न पे चलते हैं। इकतालीस नंबर प्रश्न आप देख सकते हैं, भारतीय इतिहास के मध्यकाल के कवि तुलसीदास जी ने रामचरित अवधी भाषा में लिखा था। यानी पूछा गया था रामचरितमानस किसके द्वारा लिखा गया था, यह प्रश्न पूछा गया था। तो गोस्वामी तुलसीदास पंद्रह सौ बहत्तर से पंद्रह सौ नवासी के बीच रामचरितमानस पुस्तक लिखी। तुलसीदास रामचरित पुस्तक अकबर के समय लिखी। हिंदी भाषा का सर्वश्रेष्ठ पुस्तक रामचरितमानस है। आधुनिक भारत में हिंदी भाषा का सर्वश्रेष्ठ पुस्तक कामायनी को माना गया। किसे माना गया है? कामायनी को। कामायनी 1936 में जयशंकर प्रसाद द्वारा लिखी गई थी। जयशंकर प्रसाद आधुनिक भारत के सबसे बड़ा नाटककार थे। समझ रहे हैं। अगला प्रश्न बयालीस नंबर प्रश्न पे चलते हैं। स्वाइन फ्लू बीमारी सुअर से फैलती है। किससे फैलती है? सुअर से फैलती है। सुअर में शुरू होने वाले एक तरह के इन्फ्लुएंजा मनुष्य के श्वसन तंत्र को संक्रमित करता है। स्वाइन फ्लू के कारण H one N one virus strain है। जीका रोग एंडीज मच्छरों द्वारा प्रसारित एक वायरस के कारण होता है। प्लेग के कारण पास्चुरेला पेस्टिस जीवाणु है। अगला प्रश्न है तेरह नंबर प्रश्न देखिए, ऐतिहासिक स्मारक तलातल घर असम राज्य में स्थित है। तलातल घर की निर्माण कार्य सत्रह सौ इक्यावन में संपन्न हुआ था। यह शिवसागर असम में अवस्थित है। इसका वास्तुकार घनश्याम है। कौन है? घनश्याम। तलातल घर सभी ताई अहोम स्मारकों में सबसे बड़ा है। ठीक है, उसके बाद है चौवालीस नंबर प्रश्न है, पूछा गया था प्रसिद्ध भारतीय अभिनेता आमिर खान किस फाउंडेशन के संस्थापक थे? तो ये पानी फाउंडेशन के संस्थापक हैं। आमिर खान की पत्नी किरण राव का भी पानी फाउंडेशन की स्थापना में महत्वपूर्ण योगदान है। पानी फाउंडेशन की शुरुआत 2016 में हुई थी। कब हुई थी? 2016 में। अगला प्रश्न है, शीर्षक the legend of the Lakshmi Prasad पुस्तक ट्विंकल खन्ना द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा? ट्विंकल खन्ना द्वारा लिखी गई है। यह करेंट अफेयर से रिलेटेड है। आपको बता दें कि ट्विंकल खन्ना भारत की प्रसिद्ध अभिनेत्री है। शोभा डे द्वारा स्मॉल बेट्रेल बेट्रायल्स पुस्तक लिखी गई है। झुम्पा लहरी की पुस्तकें है द मेमसिक और interpreter of melodies. Arundhati Roy द्वारा the the God of small things पुस्तक लिखी गई है। कई बार पूछा गया है। अगला जो प्रश्न पूछा गया है वो है आपका अगला प्रश्न, जनवरी 2019 तक भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हो गए हैं? तो चार सौ चार सौ अड़तालीस अनुच्छेद की संख्या हो गया था जनवरी 2019 तक। भारतीय संविधान के निर्माण के समय 22 भाग, याद रखिएगा 22 भाग, 8 अनुसूची या तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। वर्तमान में 12 अनुसूची है। सर आइवर जिगिंस ने भारत के सर्वाधिक संविधान को विश्व के विशालतम संविधान कहा। भारतीय संविधान की सबसे बड़ी विशेषता यह कि विश्व की सबसे लंबी लिखित संविधान है। क्या है? विश्व की सबसे लंबी और लिखित संविधान है। और विश्व का प्रथम लिखित संविधान कौन था? तो अमेरिका का संविधान, यानी यूएसए का संविधान। अगला प्रश्न है, 1986 में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के स्थान पर उपभोक्ता संरक्षण विधेयक 2018 पारित किया गया। ठीक है, 1986 ईस्वी के उपभोक्ता संरक्षण एक्ट के अंतर्गत जिला, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर उपभोक्ता फोरम की स्थापना किया गया। 2018 के उपभोक्ता संरक्षण एक्ट द्वारा केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण अथॉरिटी की स्थापना का प्रावधान किया गया। इस एक्ट के द्वारा उपभोक्ता को और आर्थिक अधिकार एवं सुरक्षा प्रदान किया गया। भारत में फ्रांसीसी उपनिवेश की राजधानी पुदुचेरी थी। अगला प्रश्न है, भारत में भारत में फ्रांसीसी उपनिवेश की राजधानी कहाँ थी? तो पुदुचेरी थी। पुदुचेरी का वर्तमान नाम, पांडिचेरी का वर्तमान नाम क्या है? पुदुचेरी है। भारत में फ्रांसीसी कंपनी की स्थापना सोलह में कोलबर्ट द्वारा किया गया था। कोलबर्ट फ्रांस के वित्त मंत्री थे। उस समय का शासक लुई लुई चौदहवें थे। फ्रांसीसी कंपनी की भारत में प्रथम कारखाना सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में सूरत में स्थापित हुआ। सोलह सौ तिहत्तर में फ्रांसिस्को मार्टिन ने पांडिचेरी शहर की नींव रखी। गोवा पुर्तगाली कंपनी की भारत में मुख्यालय थी। पुर्तगाली द्वारा प्रथम कारखाना 1502 ईस्वी में कोचिन में स्थापित किया गया। पुर्तगाली द्वारा प्रथम कारखाना कहाँ पे स्थापित किया गया? 1502 में कोचिन में स्थापित किया गया।
अगला उनचास नंबर प्रश्न है, हरेली का त्यौहार छत्तीसगढ़ भारतीय राज्य में मनाया जाता है। हरेली त्यौहार किसानों का त्यौहार है। हरेली त्यौहार में हल, बैल, कृषि से संबंधित औजारों की पूजा की जाती है। उत्तराखंड में हरेली त्यौहार मनाया जाता है। कहाँ मनाया जाता है? उत्तराखंड में। हरला नाम से उत्तराखंड में मनाया जाता है। छत्तीसगढ़ का महत्वपूर्ण त्यौहार है दशहरा, चतरा, नखना, सुरहुल, पोला, भगोरिया, मदाई आदि। और 50 नंबर प्रश्न जो लास्ट प्रश्न होगा, आपका 25वां प्रश्न होगा, वो है इंडिगो एयरलाइंस सह संस्थापक राहुल भाटिया राहुल भाटिया और राकेश गंगवाल 2004 में इंटरग्लोब एविएशन के एयरलाइन शुरू करने का लाइसेंस मिला। प्रथम उड़ान जुलाई 2006 ईस्वी में प्रारंभ किया। इंडिगो एयरलाइन की कीमत पर वायु सेवा के लिए जाना जाता है। आप इन सारे प्रश्न को देखे होंगे, आपको पता चल रहा है कि कहाँ से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, साथ में इसके आसपास इसके बारे में और इसमें डिटेल में बताया जा रहा है, जिससे आपको काफ़ी हेल्प होगा आपके तैयारी में, आपके लेवल में। तो अगले दूसरे सेट के साथ दूसरे दिन मिलते हैं। जय हिंद।